मैं शर्मिला फगेड़िया, आप देख रहे हैं khushi boutique. आज के इस video में मैं आपको इस तरह के जो सूट होते हैं, जैसे कि एक साइड का जो डिजाइन होता है, जैसे कि आपको मैं दिखा दूं इस कपड़े में, ये देखो इसमें बेल टाइप का डिजाइन है जो इस साइड से स्टार्ट होता है और इस साइड जाता है। तो इसमें हम suit ki cutting kaise करेंगे, हैवी साइज भी होता है, नॉर्मल भी होता है और पतला भी होता है। तो पतली लेडीज के लिए बनाते हैं तो एक लंबाई में कुर्ती निकल जाती है, और नॉर्मल साइज के लिए बनाते हैं तो डबल लेनी पड़ती है, और फिर हैवी साइज का बनाते हैं तो उसकी बाजू में जोड़ आता है। तो ये मैं आपको बता रही हूँ नॉर्मल साइज के हिसाब से। ये देखो पूरे कपड़े में वहां से लेके यहाँ तक एक साइड का डिजाइन है। अगर हम इस कपड़े को ऐसे पलट के बैक और फ्रंट की कटिंग करेंगे तो देखो फ्रंट तो सीधा जा रहा है और ये बैक जो है नीचे की साइड जा रही है इसमें बेल। तो इस suit ki cutting हम कैसे करेंगे, सेम इसी तरीके का ये कपड़ा है, ये देखो इसका भी जो डिजाइन है सेम है। ये देखो वहां से लेके यहाँ तक, ये भी सवा दो मीटर कपड़ा था और ये भी। तो मैंने इस कप, इस तरह का जो कपड़ा था इसमें से हिप के हिसाब से मैंने ये कपड़ा निकाल लिया है। ये देखो ये मुझे रखनी है इसमें 20 इंच हिप, तो मैंने ये 24 इंच कपड़ा इस तरह से लंबाई में निकाल लिया है। सेम इसी तरीके से इस कपड़े में भी हम एक साइड से 24 इंच कपड़ा निकाल लेंगे। तो इसमें हम 20 इंच हिप, साढ़े बीस इंच या साढ़े उन्नीस इंच हिप के लिए कुर्ती तैयार कर सकते हैं। तो अब देखिए आपको लंबाई कितनी रखनी है कुर्ती की, उस हिसाब से आप देख लीजिए। अगर आपको जोड़ लगाना है कुर्ती में, नीचे की साइड फ्रंट में कोई डिजाइन लगाना है तो उसके लिए आप यहाँ से थोड़ा बहुत छोटा बड़ा कर सकते हैं। लेकिन मुझे 40 इंच की कुर्ती बनानी है और ये 44 इंच कपड़ा है, तो मुझे ये मतलब नीचे का जो घेरा है वो सीधा ही मोड़ना है, इसलिए मैं यहाँ से अलग कर लेती हूँ इस कपड़े को। देखो यहाँ से अलग कर लिया और अब इस कपड़े को मैंने ऐसे फोल्ड कर लिया। तो देखो इस तरह से कपड़े को फोल्ड कर लेना है अलग करके। ये पहला पार्ट और ये दूसरा, इसको भी फोल्ड कर लेंगे। लेकिन अगर जब हम बिना कढ़ाई की प्लेन जैसे इस तरह की कुर्ती होती है प्रिंटेड, इसको हम उल्टी साइड से ही फोल्ड करेंगे जिसमें अस्तर नहीं लगाना होता। अगर हमें अस्तर लगाना होता तो हम इसको सीधी साइड से फोल्ड करेंगे, जैसे कि ये सीधा कपड़ा है और इसमें हमें अस्तर नहीं लगाना सूट में, तो हम इसको उल्टी साइड से फोल्ड करेंगे। इसका क्या रीजन है उल्टे और सीधे में फोल्ड करने का, अस्तर का ना अस्तर का, तो ये मैं आपको बता देती हूँ कि जैसे हम प्लेट लगाते हैं या फिटिंग के निशान लगाते हैं, कोई भी निशान लगाते हैं तो अगर हमें प्लेट, अगर हमें अस्तर नहीं लगाना होता तो हमें बस सीधे प्लेट ही लगानी होती है। तो कपड़े के उल्टी साइड निशान होने चाहिए, जो हम पहले निशान लगाते हैं स्टार्ट में, तो उन्हीं निशानों पे हम प्लेट लगा लेंगे, प्लेट लगा लेंगे या फिटिंग कर लेंगे, जो भी आपको निशान की जरूरत होती है तो उल्टी साइड ही जरूरत होती है। और जब हम अस्तर लगाते हैं तो उल्टे साइड अगर हम कपड़े पे निशान लगा लेंगे तो वो सीधी साइड से नहीं दिखेंगे। अगर हम इसमें अस्तर लगाएंगे तो वो निशान जो है अंदर चले जाएंगे। तो इसीलिए जिस सूट में भी आपको अस्तर लगाना हो उसमें हम सीधी साइड निशान लगाएंगे, यानी कि जो कपड़ा सीधा होता है उस साइड। तो नीचे की साइड जो अस्तर आ जाएगा तो आपने जो निशान है जो लगाए हैं वो सीधी साइड से दिखते रहेंगे कि कहाँ पे हमें सिलाई लगानी है, कहाँ पे हमें प्लेट लगानी है। तो ये कारण होता है उल्टे सीधे कपड़े का फोल्ड करने का। और अब हमें इसमें अस्तर नहीं लगाना तो इस कपड़े को हम उल्टा फोल्ड करेंगे, उल्टी साइड से ऐसे। और इसमें ये भी देखेंगे कि ये देखो इसमें जो बेल का डिजाइन है वो इस साइड जा रहा है, तो हम इसको यहाँ पे रख लेंगे। और जो दूसरा फोल्ड किया इसमें, इसमें इस साइड जा रहा है तो इसको हम ऐसे पलट लेंगे, सेम साइड रख लेंगे दोनों के फूलों की, ऐसे सेम साइड रखने के बाद हम ऐसे मतलब ऊपर नीचे रख लेंगे इनको बैक और फ्रंट के लिए ऐसे। अब आपको गला किस साइड कटिंग करना है, जैसे कि ये बेल इस साइड जा रही है तो इस साइड गला आर्म होल कटिंग करना है। चाहे आप इस साइड रख के कटिंग करें, चाहे आप इस साइड रख के कटिंग करें, जिस साइड से आप गला कटिंग मतलब आपके हाथ का जो मतलब तरीका बनता है कटिंग करने का, उसी साइड आप ये ऊपर वाली साइड रख लीजिए। जैसे कि मैं इस साइड से कटिंग करती हूँ तो इसको ऐसे रखूंगी, इस कपड़े को हटा देती हूँ। सेम तरह से इस कपड़े में भी suit ki cutting करेंगे, ये देखो ऐसे रख लेंगे। अब इसमें हम गला, तीरा, आर्म होल का जो भी आपको निशान लगाना है इस साइड से लगेगा, क्योंकि जो बेल का डिजाइन है वो इस साइड जा रहा है ऐसे, जो पहनने के बाद बिल्कुल सीधा डिजाइन रहेगा। तो अब देखिए यहाँ से थोड़ा सा टेढ़ा है, इसको हम पहले ही सीधा कटिंग कर लेंगे यहाँ से। इसमें हमें बैक गला चार इंच का बनाना है, पीछे का गला चार इंच का बनाना है, इसीलिए हम साढ़े छह इंच पे तीरा लेंगे। जब हम बैक गला छह या साढ़े पांच बनाते हैं तो ये तीरा लेते हैं हम छह इंच। अब हम साढ़े छह इंच का तीरा ले लेंगे और यहाँ पे पौने सात इंच आर्म होल ले लेंगे।
पौने सात इंच पे निशान लगा लेंगे ऐसे सीधा। और अब ये एल बना के यहाँ से और यहाँ कोने में ऐसे इंची टेप को रखेंगे और यहाँ पे एक निशान लेंगे। इस निशान से हम गोलाई कर देंगे यहाँ से आर्म होल की, ऐसे यहाँ से गोलाई कर दी। अब यहाँ पे फिटिंग का निशान लगाएंगे। फिटिंग यानी कि चेस्ट, चेस्ट मुझे इसमें रखनी है अड़तीस इंच, यानी कि साढ़े नौ इंच पे सिलाई आएगी। तो इसमें आधा इंच लूजिंग का निशान लगा लेंगे। दस इंच पे निशान लगाएंगे अड़तीस इंच चेस्ट के लिए। अब हमें चाक रखना है। चाक की लंबाई आपको जितनी रखनी है, चौदह इंच, पंद्रह इंच, तेरह इंच, आप अपने हिसाब से रख लीजिए। मैं यहाँ पे साढ़े तेरह पे निशान लगा रही हूँ। यहाँ से हिप का निशान रह जाएगा। हिप मुझे रखनी है बीस इंच, तो दस इंच पे निशान लगा लेंगे। ये हिप का निशान हुआ। अब हमें कमर का निशान यहाँ से लगाना है। तो कमर का निशान लगाने के लिए सबसे पहले हमें प्लेट का निशान लगाना पड़ेगा। अड़तीस इंच चेस्ट के लिए हम ग्यारह इंच पे प्लेट लगाते हैं। वैसे तो नाप लेके लगाते हैं, अगर किसी का नाप ना हो प्लेट का, किसी को नहीं लेना आता हो, नाप आया हो दूर से, तो हम अड़तीस के हिसाब से ग्यारह इंच पे प्लेट लगाते हैं। ग्यारह इंच पे निशान हुआ। यहाँ पे अगर प्लेट लगानी है तो साढ़े तीन इंच का गैप रखें और प्लेट की लंबाई साढ़े चार इंच रखें। अब ये जो प्लेट का हमने निशान लगाया, इस निशान के बिल्कुल बीच में यहाँ पे कमर का निशान लगाएंगे। कमर मुझे इसमें रखनी है सोलह इंच, यानी कि आठ इंच। अगर प्लेट लगाते हैं तो हम नौ इंच पे निशान लगाएंगे। ये हुआ नौ इंच पे कमर का निशान। इस निशान को हम चेस्ट के निशान से मिला देंगे ऐसे, और हिप के निशान से मिला देंगे ऐसे। तो ये फिटिंग का निशान हुआ। अब आपको ये देखना है कि आपको प्लेट लगानी है तो साढ़े तीन का गैप यहाँ से रखेंगे, सेम गैप यहाँ पे रखेंगे साढ़े तीन का। ये प्लेट का निशान हो गया। और अब हमें देखना है कि सारी प्लेट लगानी है या फिर एक ही प्लेट लगानी है। तो सारी प्लेटों के निशान लगाना मैं आपको बता देती हूँ। जैसे कि हम इस कोने की साइड इंची टेप को लेंगे ऐसे, और ये जो प्लेट का निशान है यहाँ से ऐसे इंची टेप को रखेंगे और यहाँ से जैसे कि ऐसे लाइन बना लेंगे। यहाँ से प्लेट का गैप रखेंगे तीन इंच पे। अब देखिए ये दो निशान हमने लगा लिए, ये आर्म होल की प्लेट रहेगी, ये कमर की। अब जो ये साइड की प्लेट है, ये ये प्लेट हम कैसे लगाएंगे, तो ये जो दोनों निशान है इनकी ऐसे गोलाई करेंगे और जहां बीच में निशान आएगा वहां से हम इस प्लेट को ऐसे ले जाएंगे।
इस तरह से कमर की साइड। तो ये हो गए तीनों प्लेटों के निशान। अब आप देख लीजिए कि आपको एक प्लेट लगानी है, ये वाली लगानी है, ये वाली लगानी है, या फिर ये दो लगानी है, ये नहीं लगानी है, या फिर आपको सारी प्लेट लगानी है, तो आप इनमें से कोई भी प्लेट अपनी मर्जी से लगा सकते हैं। ये तो हुआ फ्रंट पार्ट के लिए कटिंग। अब इसमें गले का निशान आप लगा सकते हैं। आपको अगर कपड़े का गला बनाना है तो आप छः इंच का लगाना चाहते हैं, पाँच इंच का, जितना लगाना चाहते हैं लगा सकते हैं। लेकिन मुझे ये गला बुकरम का बनाना है तो इसलिए मैं गले का निशान आपको बता देती हूँ। चौड़ाई सवा दो इंच, ढाई इंच भी रख सकते हैं। आपको जितनी चौड़ाई का गला पहनना है उस हिसाब से लगा लीजिए। और यहाँ से हम ऐसे गोलाई कर देंगे। तो ऐसे आप गले का निशान लगा लीजिए। कटिंग कर सकते हैं आप, मैं कटिंग नहीं करूंगी, मुझे आर्म होल की कटिंग करनी है। और ये जो फिटिंग का निशान है इसमें मार्जिन लेके यहाँ से फिटिंग वाली कटिंग करनी है। अब जब मैंने निशान लगाया तो निशान के थोड़ा सा अंदर से ही कटिंग करूंगी मैं। और ये भी कटिंग करना है। अब यहाँ पे कट लगा लेंगे हिप के लिए, चाक के लिए, और यहाँ पे कमर के लिए कट लगा लेंगे। यानी कि जब हम सिलाई करेंगे फिटिंग की तो ये कट ये कट मिलने चाहिए, ये बिल्कुल अच्छे से मिलने चाहिए, तभी फिटिंग सही आएगी। अगर ये कट आगे के ऊपर की साइड चले गए तो आपका कुर्ती का जो गला है वो पीछे चला जाएगा या तीरा गिरेगा, कुछ ना कुछ दिक्कत जरूर से आ जाएगी। ये चाक के और ये जो कमर के कट है बिल्कुल सेम मिलने चाहिए जैसे अब लगाए हैं। जैसे कि आप स्टिचिंग करते समय ये दिक्कत कर देते हैं कि ये कट तो मिल गए लेकिन ये पल्ला नीचे से टेढ़ा जा रहा है ऐसे, और ये कट तो मिला हुआ है, तो ऐसे नहीं करना है, ये पल्ला ऐसे हो तब ये कट मिलने चाहिए। अब हम बैक आर्म होल की कटिंग कर लेते हैं। तो मुझे बैक गला चार इंच का बनाना है, इसलिए हम यहाँ से सवा इंच पीछे हटा लेंगे, सवा इंच पीछे हटा लेंगे ऐसे। यहाँ से जो फ्रंट का नाप लेते हैं यहाँ से सवा इंच पीछे हटा के यहाँ जो फिटिंग का निशान है इस निशान से मिला लेंगे निशान, इस निशान को, और ये निशान ऊपर की साइड तीरे में मिला लेंगे ऐसे। तो अब हम यहाँ से बैक आर्म होल की कटिंग कर लेंगे।
और हाँ, इस बात का ध्यान रखिए कि आपको जहाँ पे फिटिंग करनी है वहाँ से थोड़ा सा पहले ही ये निशान मिलना चाहिए। अगर आप यहाँ पे फिटिंग कर रही है, मान लीजिए आपकी फिटिंग की सिलाई यहाँ पे आ रही है और आपने ये वाला कटिंग कर दिया तो ये कटिंग नहीं चलेगा। अगर यहाँ पे ये फिटिंग की सिलाई आ रही है तो ये जो निशान है यहाँ मिलना चाहिए, यहाँ से कटिंग होना चाहिए ये गोलाई में ऐसे। तो ये गलती कभी भी मत करना आप। अगर आप यहाँ से ऐसे करोगे और फिर फिटिंग की सिलाई लगाते समय यहाँ से बराबर करके आप सिलाई लगा देंगे तो आगे का हिस्सा पीछे चला जाएगा। तो इस तरह से आप अपनी kurti ki cutting कर सकते हैं। ये मैंने बैक आर्म होल कटिंग कर लिया। अब बैक गले की कटिंग करूंगी मैं। बैक गला मुझे बुकरम से नहीं बनाना है, चार इंच का गला बनाऊंगी मैं बैक का। तो यहाँ से कटिंग कर लेती हूँ। तो ये तो मैंने kurti ki cutting कर ली है। अब हम करेंगे बाजू की कटिंग। और प्लेटों का निशान नीचे की साइड लेने के लिए आप क्या करेंगे, आप अपनी कैंची लेंगे या फिर आप चौक से भी इस तरह से निशान भी ले सकते हैं दूसरी साइड, लेकिन मैं ये अपने सीजर से ही निशान लगा रही हूँ। जहां तक हमें प्लेट लगानी है उससे थोड़ा पीछे हटा के निशान लगा लेंगे ऐसे ऐसे, यानी कि ये जो मैं कट लगा रही हूँ कैंची से थोड़ा सा यहाँ से ये मार्क कर रही हूँ तो ये सिलाई में आ जाना चाहिए। ऐसे लगा लीजिए आप थोड़ा सा, तो सभी नीचे वाले पार्ट में आ जाएगा निशान। आप इसको पक्का ऐसे कर सकते हैं। तो ये तो हो गई kurti ki cutting. अब मैं आपको बाजू की कटिंग बता देती हूँ। अब हमें यहाँ पे बाजू कटिंग करनी है इस कपड़े में। तो जैसे कि मुझे तेरह इंच की बाजू कटिंग करनी है, इसके लिए मैं तीन इंच कपड़ा एक्स्ट्रा ले लेती हूँ। यहाँ पे हुआ सोलह इंच, इस कपड़े पे निशान लगा लेंगे और कटिंग कर लेंगे यहाँ से। इसको डबल करके भी कटिंग कर सकते हैं। यहाँ से डबल किया, यहाँ से कटिंग कर लेंगे। अब यहाँ से कटिंग कर लेंगे। अब हम इसमें देखेंगे डिजाइन इस साइड जा रहा है तो दो, दूसरी बाजू का डिजाइन भी इस साइड ही जाना चाहिए। अब देखो, पहले हमने जो कटिंग किया था कपड़ा तो एक कन्नी इस साइड थी, दोनों कन्नी एक साइड थी, लेकिन अब देखिए एक कन्नी इस साइड है और ऊपर वाले कपड़े की इस साइड है। तो ऐसे पलट के आप डिजाइन को देख लीजिए कि इस साइड जा रहा है। इसको हम ऐसे रख के बाजू की कटिंग कर लेंगे। अब इतना कपड़ा है, इसमें आप देख लीजिए आर्म होल पूरा हो जाता है कि नहीं। तो मैं ये देख लेती हूँ, अड़तीस इंच चेस्ट के लिए साढ़े आठ इंच कपड़ा है, ये थोड़ा सा कम रहेगा, तो इसके लिए हम थोड़ा सा ऐसे फोल्ड कर लेंगे कपड़े को। ऐसे फोल्ड करने के बाद अब हम इसकी कटिंग करेंगे। तो यहाँ से हम रखेंगे बाजू का मुंह, यानी कि डिजाइन इस साइड जा रहा है ऐसे, तो इस साइड बाजू का मुंह रखेंगे। जितना भी आपको रखना है, पाँच, साढ़े पाँच, छः इंच, उस हिसाब से आप निशान लगा लीजिए। मैं डेढ़ इंच एक्स्ट्रा निशान लगा रही हूँ इसमें। जैसे कि यहाँ से कटिंग करूंगी तो यहाँ पे मुझे फिटिंग करना है। अब यहाँ से हमें बैक गला चार इंच का बनाना है, इसके लिए हम तीन इंच पे बाजू का आर्म होल डाउन करेंगे, तीन इंच। यहाँ पे तीन इंच निशान लगा लिया, बिल्कुल सीधा ऐसे। अब देखिए यहाँ पे दो इंच पे निशान लगा लेंगे और यहाँ पे साढ़े तीन इंच पे। ये देखो, एक छोटा सा बॉक्स बना लिया, एक थोड़ा बड़ा बना लिया और इस साइड साढ़े तीन इंच का निशान लगा लिया। अब इस निशान को हम इस निशान से मिला देंगे, ये कोने से कोना मिला देंगे ऐसे, और यहाँ से थोड़ी सी गोलाई देते हुए बाजू की कटिंग कर लेंगे। यहाँ से बराबर कटिंग स्टार्ट करेंगे ऐसे। अब यहाँ से जो बाजू का मुंह रखा हमने, यहाँ से यहाँ तक मिला देंगे ये निशान। अब देखिए यहाँ से थोड़ा सा ये कपड़ा कम रह जाता है तो यहाँ पे हम जोड़ लगा लेंगे, कोई भी छोटे कपड़े का जोड़ लगा लेंगे यहाँ पे। और ये जो जोड़ आएगा ये आगे की साइड आ जाएगा आर्म होल के नीचे, तो यहाँ से ऐसे पलट के इतना कटिंग कर देंगे, ये फ्रंट आर्म होल की कटिंग हो जाएगी। ये देखो, अब यहाँ पे कट लगा लेंगे तो ये सेंटर का कट हो जाएगा और यहाँ से आर्म होल की कटिंग हो गई, यहाँ से थोड़ा सा जोड़ लगा लेंगे। तो इस तरह से मैंने ये बाजू की कटिंग कर दी है। अब मैं आपको सीधी करके दिखाती हूँ बाजू। बाजू की कटिंग होने के बाद ऐसी दिखनी चाहिए बाजू। ये देखो, ये जो कटा हुआ हिस्सा बिल्कुल सामने होना चाहिए, चाहे इस साइड हो या फिर चाहे इस साइड हो। ऐसा नहीं होना चाहिए कि एक कट यहाँ पे आ गया और दूसरा यहाँ पे, ऐसा नहीं होना चाहिए। और ये देखिए जो डिजाइन है वो ऊपर की साइड जा रहा है, तो इस तरह से आप अपने सूट की कटिंग कर सकते हैं Ek Side Design वाले की। वीडियो पसंद आया तो लाइक कर दीजिए, चैनल पे नए आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मैं मिलती हूँ आपसे अगले video में।